दोस्तों, अगर आप लोगों का भी अभी तक Ayushman Card बना हुआ नहीं है तो आयुष्मान भारत योजना के अंतर्गत एक न्यू एप्लीकेशन लॉन्च कर दिया गया है और अब आप लोग इस एप्लीकेशन के माध्यम से एक न्यू Ayushman Card के लिए अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही आप लोगों के फैमिली में किसी का भी Ayushman Card बना हुआ नहीं है तो आप अपनी फैमिली आईडी के माध्यम से किसी भी फैमिली मेंबर का एक न्यू Ayushman Card बना सकते हैं। साथ ही आप लोग किसी के भी Ayushman Card की केवाईसी को कंप्लीट कर सकते हैं और आप लोग किसी के भी Ayushman Card में करेक्शन कर सकते हैं। इसी के साथ आप लोग किसी का भी Ayushman Card इस एप्लीकेशन के माध्यम से डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो इतनी सारी कुछ फैसिलिटी आपको इस ऐप में देखने को मिल जाएंगी। तो इस वीडियो में मैं आप लोगों को कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूं कि किस तरह से आपको न्यू आयुष्मान भारत एप्लीकेशन को यूज करना है और किस तरह से आप लोगों को किसी भी व्यक्ति के एक न्यू Ayushman Card के लिए अप्लाई करना है। तो चलिए शुरू करते हैं।
सबसे पहले आपको प्ले स्टोर में आना है और यहाँ पर आपको एक एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है। एप्लीकेशन का नाम है आयुष्मान ऐप। इसके बाद आपको यहाँ पर ओपन वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद लॉगिन वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आपको दो ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। सबसे पहला है ऑपरेटर और दूसरा बेनिफिशरी। तो हमें यहाँ पर बेनिफिशरी वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर एंटर करना है और इसके बाद आपको वेरीफाई वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। जैसे ही वेरीफाई वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, इसके बाद आपने जो भी मोबाइल नंबर यहाँ पर फिलअप किया है उस मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। ओटीपी आपको यहाँ पर फिलअप कर देना है। इसके बाद आपको एक कैप्चा कोड दिखाई दे रहा है। इस कैप्चा कोड को सेम टू सेम यहाँ पर आपको फिलअप कर देना है और इसके बाद आपको लॉगिन वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। जैसे ही लॉगिन वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, इसके बाद आपको यहाँ पर और भी कुछ इन्फॉर्मेशन को फिलअप करना है, जिसमें कि सबसे पहले आपको यहाँ पर अपनी स्टेट का नाम सिलेक्ट कर लेना है। स्टेट का नाम सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर स्कीम का नाम सिलेक्ट करना है। यहाँ पर बेसिकली दो स्कीम्स आ जाएंगी। सबसे पहली स्कीम है पंडित दीनदयाल उपाध्याय और दूसरी PMJAY। तो हमें यहाँ पर PMJAY scheme को सिलेक्ट करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको सर्च बाय वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि आप जो भी नाम को फाइंड करना चाहते हैं वह कौन से माध्यम से फाइंड करना चाहते हैं। तो यहाँ पर आपको काफ़ी सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे, जैसे कि family ID, Aadhaar number, name और लोकेशन। तो हम यहाँ पर आधार नंबर के माध्यम से फाइंड करना चाहते हैं तो आधार नंबर वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको यहाँ पर अपने डिस्ट्रिक्ट को सिलेक्ट कर लेना है। डिस्ट्रिक्ट को सिलेक्ट करने के बाद आपने अगर आधार नंबर सिलेक्ट किया है तो आपको अपना आधार नंबर यहाँ पर एंटर करना है और इसके बाद सर्च वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। जैसे ही सर्च वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो इस आधार कार्ड से रिलेटेड आपकी फैमिली में जितने भी लोगों के Ayushman Card बने हुए होंगे सभी लोगों के Ayushman Card यहाँ पर आ जाएंगे, जैसे कि आप लोग यहाँ पर अभी देख सकते हैं। तो यहाँ पर मान लेते हैं हमें अगर किसी के Ayushman Card को डाउनलोड करना है तो आपको यहाँ पर एक बार क्लिक करना है उसी Ayushman Card के सामने ही, और यहाँ पर आप लोगों को ऑथेंटिकेशन टाइप सेलेक्ट करना है, जिसमें कि हम आधार ओटीपी को सिलेक्ट करेंगे और इसके बाद वेरीफाई वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है, टर्म्स को एक्सेप्ट करना है और अलाउ वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है।
जैसे ही क्लिक करेंगे अब आपके आधार कार्ड में जो भी मोबाइल नंबर लिंक है उस मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। ओटीपी आपको यहाँ पर फिलअप कर देना है और इसके बाद दोस्तों आपको सबमिट करना है, तो आपका जो भी Ayushman Card है वह यहाँ पर डाउनलोड हो जाएगा। तो इस तरह से तो आप लोग अपने Ayushman Card को डाउनलोड कर सकते हैं। अब मैं आप लोगों को बता देता हूं, अगर आपको कोई भी न्यू Ayushman Card बनाना है तो किस तरह से आप लोग बना सकते हैं। तो न्यू Ayushman Card को अप्लाई करने के लिए आप लोगों को दोबारा से यहाँ पर बैक आना है और यहाँ पर आप लोगों को सबसे पहले दोबारा से स्टेट का नाम सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर आपको स्कीम का नाम सिलेक्ट करना है। इसके बाद सर्च बाय वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और आपको इस बार नेम सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपको यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट का नाम सिलेक्ट करना है और इसके बाद यहाँ पर आप लोग जिस भी नेम से सर्च करना चाहते हैं तो उसका नाम यहाँ पर आपको टाइप कर देना है। नेम को टाइप करने के बाद यहाँ पर आप लोगों को जेंडर को सिलेक्ट कर लेना है। जेंडर सिलेक्ट करने के बाद सर्च वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। अब जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर उस नाम से जितने भी लोगों के Ayushman Card लिस्ट में नाम होगा सभी लोगों के नाम यहाँ पर आ जाएंगे। अब आपको ये देखना है कि उस व्यक्ति का Ayushman Card बना हुआ है या फिर नहीं है। अभी आप लोग जितने भी ये ग्रीन कलर में देख रहे हो तो इन लोगों का Ayushman Card ऑलरेडी बना हुआ है और साथ ही यहाँ पर आप लोगों को सामने ही अप्रूव का ऑप्शन भी देखने को मिल रहा है। जिसका भी Ayushman Card अभी तक बना हुआ नहीं है तो उसके सामने ही आप लोगों को अनआइडेंटिफाइड का एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा और साथ ही आप लोगों को यहाँ पर रेड कलर का टिक लग के आ जाएगा। अब किसी का भी Ayushman Card बनाने के लिए आपको सबसे पहले इस लिस्ट में नाम को फाइंड करना पड़ेगा। अगर नाम उसका मिल जाता है तो आपको यहाँ पर अनआइडेंटिफाइड वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद अब आपको यहाँ पर चार ऑप्शंस देखने को मिलेंगे। सबसे पहला Aadhaar OTP, fingerprint, iris scan और फेस ऑथेंटिकेशन। तो अगर उसके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक है तो आपको आधार ओटीपी वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर उसका आधार नंबर ऑलरेडी आ जाएगा और वेरीफाई वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे इसके बाद दोस्तों उसकी और कुछ इन्फॉर्मेशन आप लोगों को फिलअप करना है। फिलअप करने के बाद आप लोगों को उसका फोटो वगैरह कैप्चर करना है। कैप्चर करने के बाद उसकी सभी कुछ इन्फॉर्मेशन फिलअप करके आप उसका Ayushman Card अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों ये जो प्रोसेस है सिर्फ वही लोग कर सकते हैं जिन लोगों का लिस्ट में नाम है या फिर जिन भी लोगों की फैमिली में किसी का भी Ayushman Card बना हुआ है। अगर आपकी फैमिली में किसी का भी Ayushman Card बना हुआ नहीं है और ना ही आप लोगों का लिस्ट में नाम है तो आप लोग इस प्रोसेस से Ayushman Card के लिए अप्लाई नहीं कर सकते हैं। और दोस्तों जब आप लोग यहां से Ayushman Card के लिए अप्लाई कर देंगे, अप्लाई करने के बाद आप लोग यहीं से स्टेटस भी चेक कर सकते हैं। स्टेटस चेक करने के लिए आपको करना क्या होगा, यहाँ पर आप लोगों को सर्च बाय वाले ऑप्शन पर क्लिक करके आधार नंबर को सिलेक्ट करना है और इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर अपने डिस्ट्रिक्ट का नाम टाइप करना है, आधार नंबर एंटर करना है और सर्च वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। जैसे ही आप लोग सर्च करेंगे इसके बाद आपने अपनी फैमिली में जिस भी न्यू मेंबर को यहाँ पर ऐड किया है उसका यहाँ पर स्टेटस देखने को मिल जाएगा।
जैसा कि अभी आप लोग यहाँ पर देख सकते हो, हमारी फैमिली में टोटल फाइव मेंबर्स हैं, जिसमें कि दोस्तों यहाँ पर चार लोगों का Ayushman Card बना हुआ है और एक मेंबर का मैंने Ayushman Card अप्लाई किया है और जिसका स्टेटस अभी आप लोग देख सकते हो पेंडिंग दिखा रहा है। जैसे ही ये Ayushman Card अप्रूव हो जाएगा, अप्रूव होने के बाद जहां पर पेंडिंग लिखा हुआ है यहीं पर अप्रूव्ड लिख के आ जाएगा कुछ इस तरह से। सो इस तरह से आप लोग आसानी से इस एप्लीकेशन के माध्यम से Ayushman Card के लिए अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों अगर आप लोगों को इस एप्लीकेशन के माध्यम से Ayushman Card बनाने में कोई भी प्रॉब्लम आ रही है तो मैंने एक और वीडियो बनाई है जिसमें कि मैंने आप लोगों को वेबसाइट के माध्यम से, न्यू पोर्टल के माध्यम से Ayushman Card अप्लाई करने का प्रोसेस बताया है। आप लोग चाहो तो उस वीडियो को भी देख सकते हो। उस वीडियो का लिंक मैं आपको इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, या फिर आप लोग डिस्प्ले पर देख रहे हो वह वीडियो आ रही होगी, इस पर क्लिक करके आप लोग वीडियो देख सकते हैं। तो फिलहाल दोस्तों आज के इस वीडियो में बस इतना ही और मिलते हैं दोस्तों फिर से किसी एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ।